हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल studyourlife में। तो आज हमारा है Geography का। Geography में हम पढ़ेंगे भू आकृति विज्ञान। इससे पहले विषुव तक कंप्लीट कर दिए थे, इक्वेटर तक कंप्लीट हो गया था। और आज का वीडियो हमारा भू आकृति विज्ञान से है। तो इसमें सबसे पहले लेंगे पृथ्वी की संरचना, आंतरिक संरचना। तो पहले इसमें दिया हुआ है पृथ्वी का आयु निर्धारण रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण द्वारा होता है। पृथ्वी का जो एज होता है वो कैसे पता चलता है, तो रेडियोमेट्रिक काल के द्वारा। पृथ्वी के आंतरिक भाग की जानकारी भूकंपीय तरंगों के आचरण, ज्वालामुखी उद्गार एवं उल्काओं से मिले प्रमाण के आधार पर प्राप्त होती है। जो पृथ्वी के अंदर क्या-क्या है उसके बारे में जानकारी हमें कैसे मिलती है, तो भूकंपीय तरंगों के आचरण से और ज्वालामुखी उद्गार के कारण। उसके बाद भूकंपीय तरंगों के अध्ययन के आधार पर पृथ्वी की आंतरिक संरचना को तीन भागों में विभक्त किया गया है। पहला है भूपर्पटी, मेंटल और एवं क्रोड। पृथ्वी का तीन भाग है। तो आंतरिक संरचना का पढ़ते हैं, इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो सबसे पहले परत या मोटाई एवं घनत्व भूपर्पटी का, जिसको क्रस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आप लोग दोनों नाम याद रखिएगा, भूपर्पटी भी और क्रस्ट भी, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में हिंदी भी दे दिया है, इंग्लिश भी दे दिया जाता है नाम, ठीक है। तो ज़्यादातर आपको क्रस्ट ही मिलेगा, लेकिन भूपर्पटी भी याद रखें आप लोग। तो इसका घनत्व पढ़ते हैं। भूपृष्ठ से लगभग 33 किलोमीटर तक ग्रेनाइट की बनी महाद्वीपीय परत बेसाल्ट की बनी महासागरीय परत से कम घनत्व की है। किसका? भूपर्पटी का। इसकी उपस्थिति क्या है? तो महाद्वीपीय तथा महासागरीय परतों के रूप में भूपृष्ठ से मोहे असबद्धता, असबद्धता तक भूपर्पटी को ऊपरी परत तथा निचली परत विभाजित किया जाता है। इनकी विभाजन रेखा कोनार्ड असंबद्धता द्वारा निर्धारित होती है। और इसका संगठन एवं विशेषता क्या दिया हुआ है क्रस्ट का, तो महाद्वीपीय परत के मुख्य खनिज घटक सिलिका, जिसमें सिलिकॉन, जिसको सिलिकॉन बोलते हैं, एल-, एल्यूमिना या एल्युमिनियम होने के कारण इसे सियाल तथा महासागरीय परत के मुख्य खनिज घटक सिलिका तथा मैग्नीशियम होने के कारण इसे सीमा कहते हैं। तो आप लोग इसमें याद रख लेंगे कि क्रस्ट में क्या-क्या पाया जाता है, तो सिलिकॉन और सिलिकॉन और एल्युमिनियम होता है। उसके बाद पढ़ना है मेंटल के बारे में। तो मोहे असंबद्धता से 2900 किलोमीटर की गहराई तक, उसके बाद ऊपरी मेंटल तथा निचली मेंटल के मध्य घनत्व संबंधित असंबद्धता को रेपेटी असंबद्धता कहते हैं। इस प्रकार मोहे असंबद्धता भूपर्पटी को मेंटल से अलग करती है।
इसकी, इसके बारे में पढ़ते हैं, संगठन एवं विशेषता क्या है। तो यह पृथ्वी की कुल आयतन का तिरासी प्रतिशत एवं द्रव्यमान का अड़सठ परसेंट है। और मेंटल का ऊपरी भाग दुर्बल, दुर्बलता मंडल कहा जाता है। ज्वालामुखी उद्गार के दौरान जो लावा निकलता है उसका स्रोत यही है। ऐसे होता है, आप लोग आप लोग वैसे जानते ही होंगे, एक बार हम कोशिश करते हैं बताने का। ऐसे होता है और इससे जो निकलता है ये यहीं से जो, यहाँ से जो लावा निकलता है ना, ऐसे ऐसे यहीं पे होता है, ठीक है। फिर आगे है क्रोड, इसको इंग्लिश में कहीं कहीं कोड लिखा हुआ मिल जाएगा तो क्रोड भी इसको बोलते हैं, इसलिए आप कंफ्यूज आप लोग नहीं करेंगे। तो इसका जो है उनतीस सौ किलोमीटर की गहराई पर स्थित गुटेनबर्ग असंबद्धता भूगर्भ का केंद्र तक है और इस प्रकार गुटेनबर्ग असंबद्धता मेंटल तथा कोर को अलग करती है। आंतरिक एवं बाहरी कोर के बीच विभाजन रेखा लेहमैन असंबद्धता द्वारा निर्धारित होती है। और इसके संगठन एवं विशेषता क्या है, तो यह जो है बाह्य परत अर्धतरल जबकि आंतरिक ठोस है, इसे निफे भी कहते हैं। क्रोड को क्या कहते हैं, निफे भी कहा जाता है। यह पृथ्वी के आयतन का सोलह प्रतिशत एवं उसके द्रव्यमान का बत्तीस प्रतिशत है। पृथ्वी की सतह से अंदर की परतों में जाने पर रेडियो एक्टिव तत्वों के विघटन के कारण सामान्यतः बत्तीस मीटर की गहराई पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ता है। यानी पृथ्वी के अंदर आप जितना जाएंगे तो हर बत्तीस डिग्री सॉरी बत्तीस मीटर की गहराई में जाने पर एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो बढ़ता है। जैसे आप लोग थर्टी टू मतलब बत्तीस मीटर अंदर जाएंगे तो एक डिग्री बढ़ेगा, ठीक है, चौंसठ जाएंगे तो दो डिग्री बढ़ेगा, तो इसी तरह बढ़ते जाता है, ठीक है। उसके बाद है लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर के बारे में पढ़ते हैं। लिथोस्फीयर का डिफिनीशन क्या दिया हुआ है, तो लिथोस्फीयर जो होता है भूपृष्ठ तथा मेंटल के ऊपरी ठोस भाग को मिलाकर बनने वाली पृथ्वी के ठोस बाहरी भाग को लिथोस्फीयर कहते हैं। किसको कहते हैं? मेंटल के ऊपरी ठोस भाग को मिलाकर बनने वाले पृथ्वी के ठोस बाहरी भाग को लिथोस्फीयर कहते हैं। लिथोस्फीयर के ऊपर वायुमंडल तथा नीचे एस्थेनोस्फीयर विद्यमान है। उसके बाद है एस्थेनोस्फीयर। लिथोस्फीयर के नीचे स्थित मेंटल की ऊपरी कमजोर परत जो लिथोस्फीयर से ज़्यादा गर्म एवं तरल होती है उसे एस्थेनोस्फीयर भी में भी संवहनी धाराओं का निर्माण होता है तथा इसकी अर्ध तरल अवस्था के कारण ही इस पर प्लेट विवर्तनिक गति संभव हो पाती है। तो भी प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत किस पर होती है, तो ये आप लोग याद रखेंगे, ये एस्थेनोस्फीयर पे होती है। उसके बाद है चट्टान के प्रकार।
रॉक जिसको बोलते हैं। तो सबसे पहला हमारा इग्नियस रॉक, जिसको हिंदी में आग्नेय चट्टान बोलते हैं, इसके बारे में पढ़ते हैं। तो आग्नेय चट्टान की जो रचना है वो तप्त एवं तरल मैग्मा के शीतल होने से होती है। कैसी होती है? तप्त एवं तरल मैग्मा के ठंडा होने से जो बनता है उसे ये चट्टानों, चट्टानें रवादार, परत पर्वत विहीन तथा कठोर होती है। इनमें जीवाश्म का अभाव होता है तथा धात्विक व अधात्विक खनिजों की प्रधानता होती है। ग्रेनाइट, गैब्रो, बेसाल्ट आदि प्रमुख आग्नेय चट्टान हैं। भूपर्पटी का 19% भाग इन्हीं से बना है, यानी पूरे पृथ्वी का जो है 90% भाग किसी से बना हुआ है, तो इग्नियस रॉक से बना हुआ है। तो इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल आप लोग याद कर लेंगे क्या क्या है। तो ये ग्रेफाइट पहला क्या है, सॉरी ग्रेफाइट, सॉरी एक मिनट, ग्रेफाइट, गैब्रो, बेसाल्ट आदि से मिलके आग्नेय चट्टान बनता है और पृथ्वी का 90% भाग जो है वो आग्नेय चट्टान से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। इस पे जीवाश्म नहीं होता है, ये भी आप लोग याद रखेंगे, इस पे जीवाश्म जो है वो नहीं होता है। उसके बाद है अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टान जिसको बोलते हैं, इसमें उपस्थित परतें पाई जाती है, जीवाश्म पाए जाते हैं तथा धात्विक खनिजों का अभाव होता है। उसमें जीवाश्म नहीं पाया जा रहा था इग्नियस रॉक में, लेकिन इसमें क्या है, सेडिमेंट्री रॉक में क्या है कि इसमें जो है वो जीवाश्म पाया जाता है, लेकिन धात्विक गुण जो होता है वो अभाव, उसका अभाव होता है। खनिज तेल इन्हीं मिट्टी इन्हीं चट्टानों से प्राप्त होता है। इसका एग्जाम्पल है बलुआ पत्थर, कांग्लो कांग्लोमेरेट, चूना पत्थर, डोलोमाइट, सेल, कोयला आदि अवसादी चट्टान के उदाहरण हैं। तो कम से कम आप लोग इसका एग्जाम्पल जरूर याद रखेंगे। अवसादी चट्टान का एग्जाम्पल याद रखें, बलुआ पत्थर, बलुआ पत्थर, कांग्लोमेरेट, चूना पत्थर, डोलोमाइट, सेल, कोयला, ये सब अवसादी चट्टान के एग्जाम्पल हैं। और इस अवसादी चट्टान से ही क्या बनता है, खनिज तेल का निर्माण होता है, ठीक है। उसके बाद है रूपांतरित चट्टानें, मेटामॉर्फिक रॉक। अत्यधिक ताप अथवा दाब के कारण चट्टानों के घनत्व, कठोरता, बनावट, रंग तथा खनिजों की संरचना में पूर्ण या आंशिक परिवर्तन होता है। इन परिवर्तनों के फलस्वरूप रूपांतरित या कायांतरित चट्टान निर्मित होती है। चट्टानों के रूपांतरण दिया हुआ है। तो आग्नेय चट्टान का मूल चट्टान क्या है, ग्रेनाइट, बेसाल्ट और गैरबो गैब्रो है। और इसका रूपांतरित चट्टान क्या है, नीस, एम्फीबोलाइट, ग्रीन स्टोन और सर्पे सर्पेंटाइनाइट। उसके बाद अवसाद अवसादी चट्टान का जो एग्जाम्पल है वो है बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, कोयला, सेल। और इसका रूपांतरित चट्टान है क्वार्टराइज्ड, संगमरमर, ग्रेफाइट और स्लेट। रूपांतरित चट्टान का एग्जाम्पल है स्लेट और इसका रूपांत इसका जो है रूपांतरित चट्टान वो है फाइलाइट। अगला है भूपटल परिवर्तनकारी बल। भूपटल में परिवर्तन लाने वाले बलों को मुख्य दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। पहला अंतर्जात बल। तो अंतर्जात बल के बारे में पढ़ते हैं। पृथ्वी में आंतरिक परिवर्तनों के फलस्वरूप उत्पन्न बल जो भूपटल पर विषमताओं के लिए उत्तरदायी होता है, इसके अंतर्गत आकस्मिक बल जैसे ज्वालामुखी, भूकंप, भूस्खलन आदि तथा पटल विरूपक बल जैसे महाद्वीप जनक बल तथा पर्वत निर्माणकारी बल आदि आते हैं। पर्वत निर्माणकारी बलों में तनाव बल जैसे भृंग, चटकन तथा दरार बल आदि एवं संपीड़न बल जैसे बलन और संबलन बल आते हैं। उसके बाद है बाह्यजात बल। पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होने वाले बल जिनका भूपटल पर प्रमुख कार्य अनाच्छादन होता है बहिर्जात बल कहलाते हैं। अनाच्छादन के अंतर्गत अपक्षय तथा अपरदन की क्रियाएं आती है। उसके बाद है भ्रंश, फॉल्ट्स बोलते हैं जिसको। जब भूपटल में तनाव या संपीड़न बल के कारण एक तल के सहारे दरार उत्पन्न हो तब चट्टानों के रूपांतरण से उत्पन्न संरचना को भ्रंश कहते हैं। भ्रंशन से कई प्रकार की स्थलाकृतियां का विकास होता है, जैसे जैसे भ्रंश घाटी। जब दो भ्रंश रेखाओं के बीच चट्टानी भाग नीचे धंस जाता है तो उसे भ्रंश घाटी कहते हैं। एग्जाम्पल में उदाहरण दिया हुआ है अफ्रीका का महान भ्रंश घाटी, जर्मनी की राइन भ्रंश घाटी, संयुक्त राज्य अमेरिका की मृतक घाटी या डेथ वैली, भारत की नर्मदा व ताप्ती नदी घाटी आदि। ये सब भ्रंश घाटी का एग्जाम्पल है। उसके बाद है रैंप घाटी घाटी रैंप घाटी क्या है? जब दो जब दो भ्रंश रेखाओं के दोनों ओर के भूखंडन ऊपर की ओर उठ जाते हैं तथा मध्यवर्ती खंड यथावत रहता है तो ऐसी घाटी ऐसी घाटी को रैंप घाटी कहते हैं। जैसे ब्रह्मपुत्र नदी घाटी है। ब्रह्मपुत्र नदी घाटी कौन सी घाटी का उदाहरण है? तो रैंप घाटी का उदाहरण है। भ्रंश शोध पर्वत। जब दो भ्रंशों के बीच का भाग यथावत रहता है तथा किनारे के भाग नीचे धंस जाता है तो ऊंचे उठे भाग को भ्रंश शोध पर्वत कहते हैं। जैसे जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट एवं भारत में सतपुड़ा का पर्वत, ये भ्रंशोध पर्वत का एग्जाम्पल है दोनों। उसके बाद है हॉस्ट पर्वत।
जब दो भ्रंशों के किनारे के भाग यथावत रहे एवं बीच का भाग ऊपर उठ जाए तो हॉर्स्ट पर्वत का निर्माण होता है। उसके बाद है फोल्ड यानी कि वलन। अंतर्जात बलों के क्षैतिज संचलन द्वारा धरातलीय चट्टानों में संपीड़न के परिणाम स्वरूप लहरों के रूप में पड़ने वाले मोड़ों को वलन कहा जाता है। वलन के कारण चट्टानों के ऊपर उठे भाग को अपनति तथा धंसे हुए भाग को अभिनति कहा जाता है। चट्टानों में निर्मित अपनी तथा अभिनीति अभिनीति की एक दूसरे के सापेक्ष विभिन्न प्रकार की स्थितियों के आधार पर इन्हें विभिन्न प्रकार में वर्गीकृत वर्गीकृत किया जाता है। उसके बाद है अर्थक्वेक, भूकंप जिसको बोलते हैं हिंदी में। तो सामान्यतः पृथ्वी के अंतर्जात बल से भूपटल में उत्पन्न होने वाली कंपन को भूकंप कहते हैं। भूकंप किसको कहते हैं? जब दो भूपटल आपस में जब दो प्लेट आपस में टकराते हैं और टकराने से जो भूपटल पर जो उत्पन्न कंपन होती है उसको क्या कहते हैं? भूकंप कहते हैं। भूकंप की उत्पत्ति केंद्र को भूकंप मूल कहते हैं, इंग्लिश में इसको फोकस कहते हैं। भूकंप केंद्र के ठीक ऊपर भूतल पर स्थित स्थान जहां सर्वप्रथम भूकंपीय तरंगों का अनुभव होता है उसे एपिसेंटर या भूकंप केंद्र कहते हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि एपिसेंटर किसको कहा जाता है, तो जहां भूकंप सबसे पहले अनुभव किया जाता है उसको क्या कहते हैं? भूकंप केंद्र या एपिसेंटर कहते हैं। उसके बाद है भूकंपीय तरंग। सिस्मोग्राफ द्वारा रेखांकित भूकंपीय तरंगों के लक्षण ठोस एवं द्रव चट्टानी संरचना में भिन्न भिन्न होने से हमें भूगर्भ में चट्टानों की भिन्नता की जानकारी प्राप्त होती है। भूकंपीय तरंग तीन प्रकार की होती है, पी तरंग, एस तरंग तथा एल तरंग। इनका विवरण निम्नलिखित सारणी के माध्यम से समझा जा सकता है। तो भूकंप का तीन तरंग होता है, कौन कौन? पी, एस और एल। तो इसे अलग अलग पढ़ते हैं, क्या क्या है। पी मतलब प्राइमरी वेव्स या प्रेशर वेव्स, जो भी कहें, दोनों नाम इसी का है। तो पी तरंग या फिर प्राइमरी वेव्स इंग्लिश में कहते हैं प्राथमिक तरंग, और एस तरंग को सेकेंडरी वेव्स कहते हैं, और एल तरंग को सरफेस वेव कहते हैं, पृष्ठीय या सतही तरंगे। तो ये सबको अलग अलग पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पी तरंग के बारे में। पी तरंग की गति और चाल सबसे ज़्यादा होती है। सबसे ज़्यादा जो होती है गति और चाल किसका होता है? पी तरंग का। पी तरंग की आवृत्ति सर्वाधिक ही होती है। संचरण का माध्यम ठोस, तरल और गैस होता है। और पी तरंग की प्रकृति जो होती है वो अनुदैर्ध्य होती है। कणों का कंपन तरंग की दिशा के समानांतर होता है।
और सदृशता ध्वनि तरंगों के समान ही होता है और तीव्रता सबसे कम होता है, आयाम या विस्तार सबसे कम होता है। ये था हमारा पी तरंग के बारे में। तो पी तरंग के बारे में आप लोग एक चीज़ याद रखेंगे, इसकी आवृत्ति और इसकी चाल सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। उसके बाद है हमारा एस तरंग। एस तरंग की जो गति है वो कैसी होती है? यह द्वितीय या गौण तरंगे हैं। पी तरंगों, ये पी तरंग से कम होता है इसका, इसका जो चाल होता है या गति जो भी दोनों पी तरंग से इसका कम होता है। आवृत्ति इसकी मध्यम होती है। उसके बाद संचरण का माध्यम केवल ठोस में होता है ये। और अनुप्रस्थ, इसकी जो किरणें होती है वो अनुप्रस्थ होती है और कणों का कंपन तरंग की दिशा के लंबवत होता है। इसमें क्या हो रहा था? समानांतर हो रहा था और इसमें लंबवत हो रहा है। और इसकी सदृशता जो है प्रकाश तरंगों के समान हो रही है। और एस तरंग जो है वो पी तरंग, पी की अपेक्षा अत्यधिक तीव्रता वाली तरंग है और इसका आयाम या विस्तार जो है वो मध्यम है पी तरंग का, सॉरी एस तरंग का। तो पी के बाद एस आता है तो इसका जो है याद रखेंगे कि इसकी आवृत्ति भी मध्यम होती है और इसकी चाल भी कम होती है और इसका जो विस्तार है वो भी मध्यम होता है। तो बीच में है तो मतलब मध्यम हो गया, ठीक है। बस याद करने के लिए एक ट्रिक है, मतलब link है, ट्रिक क्या कह सकते हैं, link बोले। उसके बाद एल तरंग है। एल तरंग का जो है वो गति कैसा होता है? एल तरंग को कहते हैं पृष्ठीय या सतही तरंग। इसका गति और चाल सबसे कम होता है और आवृत्ति इसकी कम होती है, सबसे बाद में आता है और सबसे कम होता है। और तरंगों की प्रकृति जो होती है यह धरातल के समीप ही चलती है। और इसकी जो सदृश, इसकी जो तरंग की प्रकृति कैसी होती है? अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों होती है। सदृशता जो होता है जल तरंगों के समान होता है, तीव्रता सबसे अधिक होती है और आयामी और विस्तार सर्वाधिक होता है, इसीलिए सर्वाधिक विनाशकारी होता है। तो इस तीनों तरंग में सबसे ज़्यादा विनाशकारी कौन है? तो एल है। और सबसे ज़्यादा जो पूछे आवृत्ति और गति सबसे ज़्यादा किसका होता है? तो पी तरंग का होता है। सबसे कम एल तरंग का होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है, ठीक है। उसके बाद कुछ नीचे दिया हुआ है पॉइंट, इसे पढ़ लेते हैं। इसमें दिया हुआ है भूपर्पटी पर पी, एस और एल तीनों तरंगों का प्रभाव महसूस होता है। पी तरंगों की गति कोर में अत्यधिक होती है क्योंकि कोर का निर्माण लोहा व निकल से हुआ है, जबकि दुर्बल मंडल में पी एवं एस तरंग का वेग कम हो जाता है, परंतु मध्य मंडल में पुनः तीव्र हो जाता है। भूकंपीय छाया क्षेत्र, ये वैसे क्षेत्र हैं जहां भूकंपीय तरंगों का प्रभाव नहीं होता है। एक भूकंप का छाया क्षेत्र दूसरे भूकंप के छाया क्षेत्र से भिन्न होता है। एस तरंगों का छाया क्षेत्र पी तरंगों के छाया क्षेत्र से अधिक विस्तृत होता है। उसके बाद है भूकंप का विश्व वितरण, इसको पढ़ते हैं।
परिप्रशांत मेखला, भूकंप का विश्व वितरण में सबसे पहले है परिप्रशांत मेखला। यह विश्व की सबसे विस्तृत भूकंप एवं ज्वालामुखी पेटी है, जिसमें विश्व के 50 परसेंट से अधिक भूकंपीय क्षेत्र सम्मिलित हैं। इस पेटी के भूकंपीय क्षेत्रों में Alaska, Philippines, New Zealand, Japan आदि शामिल है। सबसे ज़्यादा भूकंप वाला जगह भी यही सब है, Alaska, Philippines, New Zealand, Japan. और इसे रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं, रिंग ऑफ फायर कहते हैं। उसके बाद है मध्य महाद्वीपीय मेखला। यह विश्व की दूसरी सबसे बड़ी भूकंपीय पेटी है। नवीन मोड़दार पर्वत, हिमालय, अल्पस, कांकेकस, पिरेनीज तथा भूमध्य सागर आदि इसी पेटी में पेटी में अवस्थित है। उसके बाद है तीसरा मध्य अटलांटिक पेटी। यह पेटी मध्य अटलांटिक महासागर में आइसलैंड से लेकर बोवेट द्वीप तक विस्तृत है। अन्य भूकंपीय क्षेत्रों में पूर्वी अफ्रीका की दरार घाटी प्रमुख है। उसके बाद है भारत का भूकंप क्षेत्र। भारतीय मानक ब्यूरो ने भूकंपीय तीव्रता की दृष्टि से भारत को चार प्रमुख क्षेत्रों में विभाजित किया है। मतलब भारत को चार जोन में विभाजित किया है। सबसे पहला जोन है जोन भी। जोन भी जो है वो मार्केली स्केल पर नौ या नौ से अधिक तीव्रता का भूकंप क्षेत्र, जिससे संपूर्ण पूर्वोत्तर राज्य, कश्मीर, हिमालय तथा उत्तराखंड के हिमालय से सटे जिले, उत्तरी बिहार तथा अंडमान निकोबार में शामिल होता है। या तो नौ होगा या नौ से ज़्यादा वाला जो भूकंप होगा वो इस एरिया में आता है। तो भी जोन में, ये सब भी जोन में, अगर नौ से ऊपर वाला आ गया तो उसको भी जोन में कहते हैं। तो कौन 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 सा राज्य है? तो सबसे पहले कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है और उत्तरी बिहार, अंडमान निकोबार। इसके बाद जोन फोर में है मार्केली स्केल पर आठ की तीव्रता तक को भूकंपीय क्षेत्र जम्मू कश्मीर, हिमाचल तथा उत्तराखंड के शेष भाग, दिल्ली, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश का उत्तरी भाग, गुजरात की कच्छ क्षेत्र, महाराष्ट्र तथा राजस्थान के कुछ भाग में शामिल है। और जोन थ्री जो है वो मार्केली स्केल सेवन की तीव्रता तक क्षेत्र जिसमें उत्तर प्रदेश, गुजरात, पश्चिम बंगाल के बचे हुए भाग, दक्षिण भारत के दक्षिण भारत के राज्य, उड़ीसा तथा लक्षद्वीप समूह शामिल है। तो बिहार किसमें शामिल है? बिहार के बारे में कम से कम जान ले। जोन तीन में बिहार शामिल है, ठीक है। और बिहार की मार्केलिया स्केल क्या है? सेवन होती है। उसके बाद है जोन दो। जोन दो में है मार्केली एक स्केल पर छः या छः से कम तीव्रता के क्षेत्र जिसमें देश के बचे हुए भाग शामिल हैं। भूकंपीय तरंगों का मापन। भूकंपीय तरंगों की तीव्रता जिस संवेदनशील यंत्र द्वारा मापी जाती है उसे भूकंप लेखी या सिस्मोग्राफ कहते हैं। भूकंप की तीव्रता को मार्केली स्केल द्वारा मापा जाता है, जबकि भूकंप का परिमाण रिएक्टर स्केल के द्वारा मापा जाता है। तो ये ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि भूकंप का जो परिमाण है किसके द्वारा नापा जाता है, तो रिएक्टर स्केल के द्वारा मापा जाता है।
इसे याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद है रिएक्टर स्केल जीरो से लेकर नौ तक की ही संख्या होती है, जबकि मार्केली स्केल एक से लेकर बारह तक की होती है। रिएक्टर स्केल का प्रत्येक स्तर पिछले की तुलना में दस गुना ज़्यादा तीव्रता का होता है। उसके बाद है वाल्कोनो यानी कि ज्वालामुखी। ज्वालामुखी का उद्भेदन मुख्यतः दो रूपों, केंद्रीय उद्भेदन तथा दरारीय उद्भेदन में होता है। केंद्रीय उद्भेदन सबसे पहले पढ़ते हैं। तो ऐसे उद्भेदन वाले ज्वालामुखी में लावा का निष्कर्षण एक छिद्र से होता है, जिससे लावा या शंकु या गुंबद का निर्माण होता है। ऐसे ज्वालामुखी सामान्यतः विनाशकारी प्रकृति के होते हैं, जैसे पिलियन तुल्य ज्वालामुखी। ज्वालामुखी लावा के उद्गार की घटती तीव्रता के आधार पर ज्वालामुखी शंकु को शंकु को पिलियन, बाल्केनियन, स्ट्राम्बोली तथा हवाई तुल्य प्रकारों में बांटा गया है। दूसरा है दरारी उद्भेदन। ऐसी उद्भेदन वाले ज्वालामुखी से लावा किसी दरार या दरारों से निःसृत होता है। यह दूर तक बहकर कम ऊंचाई के ज्वालामुखी भूदृश्यों का निर्माण करता है। कौन? दरा, दरारीय उद्भेदन। तो दक्कन का लावा पठार, ब्राजील के पराना का पठार, कोलंबिया का पठार आदि दरारी ज्वालामुखी उद्भेदन का सर्वोच्चतम उदाहरण है, सर्वोत्तम उदाहरण है। क्रियाशील के आधार पर ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं, सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी और शांत ज्वालामुखी, जिसको मृत ज्वालामुखी कहते हैं। तो प्रमुख ज्वालामुखी पर ये सब प्रमुख कौन से ज्वालामुखी है, इसको इतना पढ़ लेते हैं, उसके बाद समाप्त कर देंगे इसको। तो सबसे पहले है हमारा स्ट्राम्बोली। यह जो है इटली के सिसिली द्वीप के उत्तर में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी है। स्ट्राम्बोली कैसा ज्वालामुखी है? तो सक्रिय ज्वालामुखी है। इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। उसके बाद है माउंट एटना, इटली की सिसिली द्वीप में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी ये भी है। माउंट एटना, स्ट्राम्बोली, ये दोनों क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है। उसके बाद है विसुवियस, जो इटली में स्थित सुसुप्त ज्वालामुखी है। कोटोपैक्सी इक्वाडोर में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी है। फ्यूजियामा जापान का सुसुप्त ज्वालामुखी है। क्राकातोआ जावा और सुमात्रा के मध्य स्थित सक्रिय ज्वालामुखी है। चिम्बोराजो इक्वाडोर स्थित शांत ज्वालामुखी है। माउंट पोपा म्यांमार में स्थित शांत ज्वालामुखी है। एकांगुआ चिली अर्जेंटीना के मध्य स्थित शांत ज्वालामुखी एंडीज की सर्वोच्च चोटी है। उसके बाद है माउंट कैमरून, अफ्रीका का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद है ओजस डेल सलाडो, चिली व अर्जेंटीना की सीमा पर स्थित विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। इसके कुछ स्रोत हैं, कोटोपैक्सी सबसे ऊंचा है, कोटोपैक्सी सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है।
माउंट माउंट हेकला वालाकी आइसलैंड में स्थित ज्वालामुखी है। उसके बाद है माउंट किलिमंजारो तंजानिया के क्षेत्र में अवस्थित अफ्रीका का सबसे ऊंचा सुसुप्त ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद है मोना लोआ जो यूएसए यूएसए के हवाई द्वीप में स्थित ज्वालामुखी है। माउंट ताल, माउंट मेयान, माउंट पिनाटुबो टूबो यह फिलीपींस में स्थित ज्वालामुखी पर्वत है। उसके बाद है देमबंद एल्बुर्ज पर्वत की सर्वोच्च चोटी जो ईरान में है। माउंट सेंट हेलेंस संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित ज्वालामुखी है। उसके बाद है ज्वालामुखी द्वारा निर्मित प्लूटोनिक अथवा पतालीय स्थलाकृति। तो इसको पढ़ते हैं। बैथोलिथ सर्वाधिक बृहद स्थलाकृति जिसका आधार स्पष्ट नहीं होता है, इसका निश्चित स्वरूप नहीं होता है। तो बैथोलिथ जो है इसका कोई आकृति निश्चित नहीं है। लैकोलिथ जो है यह बृहद आकार की ढालयुक्त गुंबद रूपी संरचना है लैकोलिथ की। उसके बाद है फैकोलिथ कैसी होती है? तो अपनति और अभिनति में लहरनुमा संरचना इसका होता है। उसके बाद है लोपोलिथ छिछला बेसिन तथा तस्तरीनुमा स्थलाकृति होती है लोपोलिथ की। सील एवं सीट जो होता है वो क्षैतिज क्षैतिज अग्नि अग्नि संरचना होती है इसका। उसके बाद है डाइक, यह ऊर्ध्वाधर अग्नि संरचना तथा पाइप या स्तंभ के समान होता है। तो ये था हमारा ज्वालामुखी और ज्वालामुखी का संरचना, इसे हम पढ़ लिए हैं। और नेक्स्ट वीडियो हमारा होगा धुआंधार, यहाँ से स्टार्ट करेंगे अगले वीडियो में। तो आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।